कल किसने देखा है अपने आज में खुश रहो खुशियों को इंतजार किसलिए दूसरों की मुस्कान में खुश रहो क्यों तडपते हो हर पल किसी के लिए कभी तो अपने आप में खुश रहो छोटी सी जिन्दगी है तो हर हाल में खुश रहो दोर लंबी हो इसका मतलब ये नहीं कि पतंग बहुत उपर तक जाएगी उडाने का तरीका आना चाहिए दौलत ज्यादा का मतलब सफल जीवन नहीं है जीने का सलीका आना चाहिए मनुश्य के पास सबसे बड़ी पूजी है उनके अच्छे विचार क्योंकि धन और बल किसी को भी कलत रापे ले जा सकते हैं कि तुँ अच्छे विचार सदैव ही अच्छे कारें के लिए प्रेरित करें इस दुनिया में कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं है हमारी सोच इसे बनाती है एक चाकू तब अच्छा होता है जब कोई इसका इस्तमाल जान बचाने के लिए करता है और बुरा तब होता है जब कोई आतंगवादी इसे मारने के लिए इस्तमाल करता है जब ज्यादा हसने और बोलने वाला इंसान अगर चुप हो जाए तो समझ लेजिए कि वो इंसान अंदर से तूड़ चुका है